खौजा मोहिनुद्दिन हसन चिष्टी के दरगा में सोमवार अलसुबे बम की अफवा से अफरात अफरी मच गई यह अलग बात है कि लगबग तीन घंटे चले सर्ज ऑपरेशन में दरगा में कुछ भी आपत्ति जनक नहीं मिला इस मामले में पुलिस और प्रिशासन के साथी अंचुमन कमिटे ने भी आमचन और जायरीनों से अपिल की कि वे किसी भी अफवा पर ध्यान ना दे पुलिस अब कंट्रोल रूम को दरगा में बम की सूचना देने वाले की तलाश कर रही है खौजा साब की दरगा में बम होने की सूचना पुलिस कंट्रोल रूम को सोमवा सुबह लगबग सवाच्छे बजे अक्या शक्स द्वारा फोन पर दी गए इस सूचना के बाद सतर्ख हुए पुलिस और प्रिशासन ने आननफानन में दरगा को खाले कराया दरगा के सभी गेट बंद कर पूरी दरगा की तलाशी ली गई इस दोरान संदिक दों से भी पूछताच की गई तलाशी के दोरान बम निरोधक दस्ते के साथ ही एर्टी और क्यू आर्टी टीम भी मौज़द रही रहत देने वाले ख़वर यह रही कि इस तलाशी के दोरान कुछ भी संदिक दिन नहीं मिला दरगा में बम की सूचना के बाद शुरू किये गए तलाशी अभ्यान के दोरान अजमेर एस पे विकास कुमार सक्रिया नजर आये और पूरी कारवाई का नेत रुत्व किया महीं अजमेर रेंच आईजी मालिनी अगरवाल भी लगा तार पूरे मामले का फीड़बैक लेती रही बाद में दोनों अधिकारियों ने दावा किया कि दरगा की तलाशी के दौरान कुछ भी आपत्ती जनक नहीं मिला है पुलिस ने लोगों से शान्ती बनाय रखने की अपील की है दरगा में बम की सूचना के बाद शुरू किये गए तलाशी अभियान में पुलिस को अंजमन कमिटी का भी पूरा सहीओ मिला अंजमन कमिटी के सदर मोहिन सरकान ने इसे शरारती ततोधारा फैलाई गई अफवा करार देते हुए आमचन और जाहिरिन से शान्ती बनाय रखने की अपील की आज च्छटी शरीफ का ये मौका है और तमाम लोग च्छटी में यहां पर हाजिर होते हैं जिसने भी ये घिनोनी हरकत की है उसको तो खाजा साब और अल्ला ताला समझ लेगा लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि जब ये अचानक कंट्रोल रूम से कुछ टेलीफोन मिला इनको कि इस तरीके से ये इतला थी कि यहां पर कोई बम बगारा कुछ विस्पोर्टा गए तो मेरे पास में जो यहां पर सी आई एं उनका टेलीफोन आया टेलीफोन आते ही में यहां पर पहुंचा हम सब ने मिल करके जो सेक्यूरिटी फोर्से आई थे उनकी मदद की उनका सहयोग किया और उसके बाद में तमाम लोगों को एक तरफ करके जो भी चान बीन करनी थी दरगा शरीफ के अंदर वो पूरा मुतमईन हो गए उसके बाद में सब लोग अंदर आए और जिस तरीके से खाजा साब के दरबार में आस्था के साथ में लोग आते हैं ठीक उसी तरीके से चटी शरीफ का प्रोग्राम यहां पर अंजाम हुआ और सारे खुदाम में खाजा ने खादिम समुदाए ने इसके अंदर तावन कि तमाम गेटों से लोगों को अंदर लिया स्पी विकास कुमा खुद मानते हैं कि सर्च ऑप्रेशन के दौरान सुरक्षा की कई कमियां सामने नजर आई हैं पुलिस और स्थानिय प्रशासन तमाम सुरक्षा एजनसीस के साथ ही दरगा और अंजुमन कमिटी के साथ बैठ कर दरगा की सुरक्षा की समिक्षा करेगी इस समीक्षा बैठक के बाद दरगा के सुरक्षा इंतजामों को और कड़ा किया जाएगा करके सर्च कर लिया गया कोई भी आपति जना किया समाने चीज नहीं पाई गई कुछ समय के लिए जरूर दरगा को अमनों ने इंट्री बंद की थी और थोड़ासा एक्सेस कंट्रोल किया था उसके बाद जब सारी जाच कर ली गई सब कुछ समाने पाया गया तो फिर से नर् पाई गई है उस व्यक्ति ने जो कॉल किया विस्वस्निया नहीं लगता कोई पुछ्टी नहीं हो पाई है उसकी तो यह सरारत पूर्ण कारवाई भी हो सकती है तो हर दिश्टिकोंड से पूलीस देख रही है उसमें जो नंबर जिस नंबर से फोना था स्कूर करने कुशि परंदू जिसने भी फोन किया है क्यों किया किन पर इस सिटियों में किया क्या मंचाती उसकी वह जल्दी सपष्ट हो जाएगा दो तीन फोना आए थे दोनों तीन उन फोनों में अलाग बात कही गई थी तो कुल मिला के सती यही थी कि वहाँ पर कुछ ने कुछ वर्दात ह आते हुए एक पर पूरी चीज़ें फ्रिस्किंग खर लीगे सारी चेक खर लिया गया इसी भाहने ये भी चेक हो गया कि एजन्सीज का तो उस चीज़ के बारे में आज फिर से विचार किया गया है कि इसको एक फिर से समिक्षा करके और दुरुस्त और बेहतर किया जा तूस समंध में कमिटी के साथ ही बैठेंगे हम लोग पुलिस इंटेलिजेंस सारी यूनिट्स बैठके और उसको और दुरुस्त और चाक्ष जाहिर ना कर सूजबूच का परिचे दिया और दरगा को वियाईपी मूमेंट का हवाला दे कर खाले कराया जिससे कोई भगदर नहीं मची उन्होंने एसपी विकास कुमार की नेतरत्रत्रक्षमता की तारिफ की जिलाप पुलिस परिशासन इमिजिएटली जिस तरह से हरकत में आया वो बदाई के पात रहे हैं कि उन्होंने उसको लाइटली ने लिया पहली चीज़ दूसरी चीज़ के एसपी विकास कुमार साब स्वेम इसका नितरु कर रहे थे और चुम्के आज गरीब नावाद रहम तुल्ली की माहना च्छटी है बाहर के राजिस्तन राज्जे से और बाहर के राज्जों से जो जाहरी यहां पर थे उनकी तारत काफी आजारों में थी तो किसी गुस्म का पैनिक ना पहले तो उन्होंने ये दिश्चा निदेश दिये थे कि वी आई पी मुमेंट हो रहा है इसलिए दर्गा को खाली किया जाए ताकि किसी गुस्म की कोई बहत्रा बगरा नहीं नहीं मचे और उससे कोई जाने माली नुक्सान नहों देखे ने है खो किसके है थी दर्गा को खाले करें तो तो उसकी चैकिंग तो जो है रूटिंज तो मोनिर जो है हमेरे जो है आपना प्रपर कर रहे हैं या नहीं तो क्यों नहीं करissä चंथा उसकी पर एक्शन जिला परिशासन ले, दरगा परिशासन में इखलाओ, यानि अब समय आ गया है, पहले भी आ चुका था, अब तो और जादा आ गया है, चुंकि जब इस किसम के कंट्रोल नों को मैसेज मिल रहे हैं, तो आगे क्या नहीं हो सकता?